रात में खाने के बाद 10 मिनट टहलने से सब रहेगा अंडर कंट्रोल खाने के बाद टहलने के फायदों को कई स्टडी और एक्सपर्ट द्वारा फायदे मंद माना जाता है। खाना खाते ही ज्यादा तर लोग सीधे अपने बेडरूम के तरफ चल पड़ते हैं। ऐसा करना भले ही आपको इस पल करने में सबसे ज्यादा आनंद पूर्ण लग रहा होगा। लेकिन वास्तव में यह आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाने का काम करता है। आपको यह ध्य करने के लिए दिन में समय निकालना मुश्किल है तो एक्टिव रहना एक सरल तरीका हो सकता है। आप खाने के बाद कुछ देर सैर कर सकते हैं। यह न केवल आपको फिट रहने में मदद करेगा बलकि इसके जरीए आपको कई दूसरे फायदे भी होंगे। ऐसे में आज हम आपको आपको डिनर के बाद टहलने की कुछ ठोस वजह दे रहें हैं ताकि आप इसे अपने रूटीन में शामिल करें। पाचन क्रिया को बहतर करता है रात के खाने के बाद चलने से आपके शरीर को अधिक गैस्ट्रिक एंजाइम का बनाने में मदद मिलती है। साथ ही आ को कंट्रोल किया जा सकता है। दरसल खाने के 30 मिनट बाद ब्लड शुगर स्पाइक शुरू होता है। ऐसे में टहलने से शरीर उर्जा के लिए ग्लुकोज का उपयोग करता है और ब्लड शुगर नियंत्रित बना रहता है। मेटाबॉलिजम रहेगा। बूस्ट मेटाब कार में रखेगा। यानि रात के खाने के बाद टहलना वजन को नियंत्रित रखने वालों के लिए भी मददगार होता है। दिमाग नहीं रहेगा। तनाव ग्रस्ट पैदल चलना आपके शरीर में तनाव को दूर करने और एंडॉर्फिन को रिलीज करने में मदद करता है यह आपको बेहतर महसूस कराता है और आपके मूड को ठीक करता है। इस प्रकार रात के खाने के बाद चलना आपको खुश रख सकता है और अवसाद को दूर रखने का काम करता है। शरीर को बीमारियों से लड़ने की शक्ती देता है रात के खाने के बाद टहलने से आपका पाचन बहतर होता है जो शरीर से विसाक्त पदार्थ को बाहर निकालने के लिए जरूरी होता है जिससे आंतरिक अंगों को बहतर काम करने में मदद मिलती है साथ ही आपकी प्रतिरक्षा में सुधार होता है इससे आपका शरीर विभिन संक्रमनों को दूर रखने में सक्षम रहता है जिसमें COVID-19 जैसे गंभीर संक्रमन भी शामिल है रात में अच्छी नींद के लिए जरूरी है वाक आपको शारीरिक रूप से फिट रखने के साथ साथ रात के खाने के बाद टहलना मानसिक स्वास्थे के लिए भी फाइदे मंद होता है अगर आपको रात में सोने में परेशानी होती है तो हर रात को खाना खाने के बाद टहलने जाएं और आपको जल्द ही परिणाम दिखाई देंगे किसी भी नई उपाय को शुरू करने से पहले बहतर होता है कि आप एक पेशेवर चिकितसक की सलाह लें और उनके मार्क दर्शन में ही कोई नया उपाय आजमाएं आपको यह जानकारी कैसी लगी आप अपने विचार हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें अगर पसंद आया तो हमें सब्सक्राइब करना और मुझे फॉलो करना ना भूले धन्यवाद